नीट 22 एग्जाम के लिए इस साल अठारह लाख बहत्तर हजार तीन सौ उनचालीस कैंडिडेट ने registration किया है। हाँ, आप सही सुन रहे हैं, टोटल 18 लाख seventy two thousand three hundred thirty nine candidates ने नीट 22 एग्जाम के लिए registration किया है, जिसमें ten lakh sixty four thousand six hundred six women candidate हैं और eight lakh seven thousand seven hundred eleven man candidate हैं। ये डाटा ऑफिशियली है। सबसे पहले जय हिंद, मैं Harsahay Chopra आपका आपके YouTube channel Chopra education में हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 22 एग्जाम के लिए रजिस्टर्ड कैंडिडेट का डाटा ऑफिशियली आ चुका है। नीट 21 के कंपैरिजन में इस साल two lakh fifty seven thousand five hundred sixty two candidate ने ज्यादा registration करवाया है। एक बार हम ये डाटा देख लेते हैं। इसमें सबसे पहले देखते हैं 18 में, तो 18 में टोटल रजिस्टर्ड कैंडिडेट थे thirteen lakh twenty three thousand six hundred seventy two. इसके बाद में 19 में ये इंक्रीज हुए और टोटल कैंडिडेट हो गए fifteen lakh nineteen thousand three hundred seventy five, यानी कि 19 में जो इंक्रीमेंट हुआ था वो one lakh ninety five thousand seven hundred three candidates का हुआ था। 20 में जो टोटल रजिस्टर्ड कैंडिडेट की, अ, जो, अ, काउंट हुए थे, रजिस्टर्ड हुए थे, वो fifteen lakh ninety seven thousand four hundred thirty five student registered हुए थे और इसमें इंक्रीमेंट हुआ था seventy eight thousand sixty candidates का। सबसे कम कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए थे 21 के लिए, नीट 21 के लिए जो कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए थे, यानी कि सबसे कम डिफरेंस था, कम नहीं थे, डिफरेंस कम था, इंक्रीमेंट कम था, वो थे sixteen lakh fourteen thousand seven hundred seventy seven. जो इसमें इंक्रीमेंट था वो seventeen thousand three hundred forty two candidate का इंक्रीमेंट था 21 में, ये सबसे कम इंक्रीमेंट था। इसके बाद अभी 22 की अगर टोटल कैंडिडेट की हम देखें तो इसमें रजिस्टर्ड हुए हैं eighteen lakh seventy two thousand three hundred thirty nine, यानी कि जो इंक्रीमेंट हुआ है इस साल two lakh fifty seven thousand five hundred sixty two का हुआ है, जो अभी नीट इतिहास में ये पहली बार इतना इंक्रीमेंट हुआ है। बीच में ये इंक्रीमेंट कम हो गया था। और अगर हम बात करें 16 की, 15 की, तो अप्रोक्स 2 लाख के नियर बाई हर साल स्टूडेंट इंक्रीज होते थे, लेकिन बीच में ये 20 और 21 में काफी डाउन आ गया था इंक्रीमेंट।
अब हम इसमें जेंडर वाइज देखें तो जेंडर वाइज फीमेल कैंडिडेट ने 22 में total ten lakh sixty four thousand six hundred six women candidate ने registration किया है। मेल कैंडिडेट की जो संख्या है वो है eight lakh seven thousand seven hundred eleven. इसमें थर्ड जेंडर के जो कैंडिडेट हैं वो ट्वेल्व कैंडिडेट्स हैं। इसमें एक बार हम ओबीसी यानी कि कैटेगरी वाइज डाटा देख लेते हैं, 22 के लिए कितने कैंडिडेट कैटेगरी वाइज हैं। तो इसमें जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं, सेंट्रल लिस्ट में जो कैंडिडेट आ रहे हैं seven lakh eighty six thousand five hundred nineteen candidate हैं। General candidate five lakh sixty eight thousand three hundred eighty two candidate हैं। ओबीसी कैंडिडेट हमेशा ज्यादा होते हैं, इसलिए जनरल और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है, सॉरी जनरल और ओबीसी की जो कट ऑफ है वो इक्वल जाती है, यानी कि ओबीसी के कैंडिडेट ज्यादा होते हैं तो ओबीसी के कैंडिडेट सीट, seat भी ऑक्यूपाई ज्यादा करते हैं, वो जनरल की seat भी ऑक्यूपाई करते हैं और ओबीसी का अपना कोटा 27% तो उनका है ही। तो इससे ओबीसी के कैंडिडेट ज्यादा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ओबीसी के कैंडिडेट ज्यादा होने से वो जनरल की seat भी लेते हैं। एससी कैटेगरी के total candidate two lakh sixty seven thousand eight hundred seventy six ने registration किया है। General EWS one lakh twenty nine thousand five hundred fifteen candidate ने registration किया है, जो कंपैरिजन ओबीसी और जनरल कैटेगरी के कम है, यानी कि जनरल ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट की जो सीटें हैं टेन परसेंट, उनको देखते हुए इनका registration कम हुआ है, कट ऑफ इनकी कम जाएगी। इसके बाद हम एसटी कैटेगरी की बात करें तो one lakh thirteen thousand six hundred seven candidate ने registration किया है और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं six thousand four hundred thirty candidate ने registration किया है इसमें। अब एक बार हम टॉप फाइव स्टेट्स देख लेते हैं जिनमें सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स हैं। Maharashtra two lakh fifty five thousand two hundred fifty eight candidate ने registration किया है। Uttar Pradesh two lakh eighteen thousand five hundred twenty two candidate ने किया है। थर्ड नंबर पर तमिलनाडु है एक लाख बयालीस हजार दो सौ छियासी, one lakh forty two thousand two hundred eighty six. Fourth number पर राजस्थान है one lakh forty thousand five hundred sixty seven candidates और फिफ्थ नंबर पर कर्नाटका है one lakh thirty three thousand six four, six hundred twenty four candidate ने registration किया है। फिफ्थ पर के, सॉरी, सिक्स्थ पर केरला है। इसका हम स्टेट का एनालिसिस आगे करते हैं, उससे पहले देख लेते हैं हम seat कितने हैं। तो mbbs की टोटल आज की डेट में जो सीटें हैं ninety one thousand four hundred 15 सीट्स mbbs की हैं, bds की 26,949 सीट्स हैं, ayush की 50,720 सीट्स हैं और बीवीएससी वेटनरी की 525 सीट्स हैं अवेलेबल हैं। ये seat अभी 22 के लिए कितना इसमें इंक्रीमेंट होता है वो अभी बाकी है, क्योंकि कुछ कॉलेज इसमें ऐड होंगी 22 के लिए। अब इसमें टॉप थ्री मीडियम्स देख लेते हैं हम, लैंग्वेज देख लेते हैं हिंदी और इंग्लिश को छोड़ के। जो गुजराती लैंग्वेज के कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं 49,625 कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं, यानी कि गुजरात से इतनी कैंडिडेट हैं हिंदी और इंग्लिश के अलावा। बंगाली में हिंदी और इंग्लिश के अलावा 42,136 है और तमिलनाडु में हिंदी और इंग्लिश के अलावा 31,803 कैंडिडेट्स हैं। तो ये डाटा है 22 का कंपैरिजन किया हुआ, यानी कि इस साल का जो कंपटीशन है वो थोड़ा सा ज्यादा हो गया है इसमें। अब हम एक बार state wise फिर से देख लेते हैं कौन से स्टेट में कितने कैंडिडेट्स ने registration किया है, वो मैं आपको बता ही चुका हूं। एक बार हम स्टेट में केरला स्टेट का देख लेते हैं कि केरला स्टेट में कितने कैंडिडेट ने registration किया है। तो केरला स्टेट का मैं आपको बताऊं, इसमें जो केरला स्टेट के कैंडिडेट्स हैं वो एक लाख बीस हजार यानी कि one lakh twenty thousand candidates हैं केरला के, जिन्होंने registration किया है इस साल के लिए। अब जब हम इसमें state wise डाटा देखते हैं तो इसमें ये बिल्कुल क्लियर है कि जो ये सिक्स स्टेट्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं, ये सिक्स स्टेट हैं, केरला, तमिलनाडु, राजस्थान, यूपी, महाराष्ट्र, कर्नाटका, ये जो सिक्स स्टेट हैं, इन सिक्स स्टेट के कैंडिडेट हैं वो 55% कैंडिडेट हैं, यानी कि आधे से ज्यादा registered candidate इन सिक्स स्टेट से ही है। और बाकी के जो तीन स्टेट्स हैं, और बिहार है, एमपी है, वेस्ट बंगाल है, तो इनका जो है वो 70% इनसे यानी कि टोटल कैंडिडेट्स आ रहे हैं इसमें। तो 90,000 के नियर बाई ये कैंडिडेट ने registration किया है प्रत्येक स्टेट से, जैसे बिहार, एमपी और वेस्ट बंगाल से। तो इस प्रकार से ये इसमें एग्जाम सेंटर का अगर हम देखें, इसमें एग्जाम सेंटर का डाटा देखें तो इसमें जो कोटा में एग्जाम सेंटर के लिए सबसे ज़्यादा कैंडिडेट ने ऑप्ट किया है 37,774 ने, पटना में 36,114 ने और जयपुर में 34,090 कैंडिडेट्स ने एग्जाम के लिए, एग्जाम सेंटर के लिए सबसे ज़्यादा registration किया है इसमें। तो ये डाटा था इस बार कितने कैंडिडेट registration हुए। तो बच्चों ये तो हकीकत है कि दिन प्रतिदिन कंपटीशन टफ होते जा रहा है, मगर इसको आप अपने लिए आसान कर सकते हैं अच्छी मेहनत करके। अभी भी आपके पास में 50 डेज का समय बचा है जो बहुत ही वैल्यूएबल है। इस समय में आप सब कुछ कर सकते हैं। नीट 22 एग्जाम आप अभी भी मेहनत करके नीट 22 एग्जाम के लिए अच्छी तैयारी करके अच्छे medical college में admission ले सकते हैं। जब इंसान करना चाहे तो उसके सामने असंभव कोई चीज नहीं होती है, ये मैंने बहुत बार देखा है। और ये जो अभी टू लाख सिक्सटी थाउजेंड के नियर बाई कैंडिडेट इंक्रीज हुए हैं, इस डाटा से आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर private की 50 सीट्स government fees पर हो जाएंगी तो ये रेशनलाइजेशन हो जाएगा, यानी कट ऑफ हाइक नहीं होगी। बस आप अपनी स्टडी पर फोकस करें, आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। Best of luck.